हेलो एवरीवन, मैं अनिल कुमार सिंह स्वागत करता हूं आपका आपके यूट्यूब चैनल Vishwabharti Classes में। इसके पहले कई सारे वीडियो आपके लिए हम अपलोड कर रखे हैं। हम आपको यकीन दिलाना चाहते हैं कि जो भी वीडियो जो अलग-अलग सब्जेक्ट पर आपके लिए लाए गए हैं वो सभी वीडियो अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। आप उन सारे वीडियो को एक बार अवश्य देखें, न सिर्फ देखें बल्कि उसके संदर्भ में जो अन्य जानकारियाँ उपलब्ध कराई गई है उसको भी नोट करके और अपनी तैयारी को पुख्ता करने का प्रयास करें। अगर आप उन वीडियो को देखेंगे तो अलग-अलग जो सब्जेक्ट से संबंधित है उसमें बहुत सारे इन्फॉर्मेशन हैं और वैसे ही क्वेश्चन को रखे गए हैं जो आपके लिए बेहतर हो सकते हैं। मैंने कोशिश किया है कि एक ही क्वेश्चन को बार-बार रिपीट ना किया जाए या फिर इतने आसान क्वेश्चन न रखे जाएं जो सब लोग जान रहे हों। अगर आप जानता हुआ क्वेश्चन को ही देखेंगे या सुनेंगे तो आपके लिए ये फायदेमंद नहीं हो सकता है। अगर आपके सामने कुछ नया क्वेश्चन आता है तभी आपके लिए ये उपयोगी भी सिद्ध हो सकता है। तो आप पीछे के वीडियो को भी अवश्य देखिए। आज का जो वीडियो है ये सरकार की योजनाओं से संबंधित है, जो न सिर्फ झारखंड सचिवालय बल्कि आने वाले विभिन्न परीक्षाओं में आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। चूँकि ये वीडियो झारखंड सचिवालय से संबंधित हम खास तौर से बना रहे हैं, इसलिए यहाँ पर भारत सरकार की योजनाओं के साथ-साथ झारखंड सरकार की कुछ महत्वपूर्ण योजनाओं को भी मैंने क्वेश्चन में शामिल किया है। जो योजनाएं रखी गई हैं उन योजनाओं का आधार जो है वो 2022-23 का झारखंड गवर्नमेंट का जो इकोनॉमिक सर्वे है उससे उठाया गया है। इसका मतलब कि ये जो सोर्स है वो अत्यंत ही ऑथेंटिक है, जिसकी विश्वसनीयता पर सवाल खड़े नहीं किए जा सकते हैं। तो सोर्सेज बहुत रिलायबल इस्तेमाल किया गया है आपके लिए, आप उसको भी ध्यान रखिए। और ये विभिन्न परीक्षाओं में जो कल की तारीख में झारखंड सरकार के द्वारा आयोजित होगी वहाँ पर आपके लिए उपयोगी होगा। और जो सेंट्रल प्लान है वो तो हर एग्जाम में किसी भी स्टेट का हो, बिहार हो या किसी और स्टेट का हो, हर जगह उपयोगी सिद्ध होने जा रहा है आपके लिए। आप वीडियो को देखिए और हम हर बार आपको ये कहते हैं कि वीडियो देखने के साथ-साथ उसके ऑप्शन से रिलेटेड जो बातें हम आपको बताने का करते हैं आप उसको अवश्य नोट कीजिए। नोट करने का तरीका ये होना चाहिए कि जो सामान्य चीज़ें हैं उसको तो आप एक जगह कलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन झारखंड सचिवालय के सिलेबस में कुछ बातें अलग है, जैसे कि आ, कल्चर से रिलेटेड, कैपिटल करेंसी से रिलेटेड, स्पोर्ट्स से रिलेटेड। हालांकि ये स्पोर्ट्स वाला अवार्ड वाला ये जो कॉलम है ये jpsc के सिलेबस में भी है, तो ये हर जगह आपका काम आएगा। लेकिन कैपिटल करेंसी ये जो चीज़ें हैं, भारत के पड़ोसी देश उसके साथ संबंध, ये ज्योग्राफी का पार्ट भी हो जाता है, तो बाकी एग्जाम में भी होगा। लेकिन जो स्पेशली आपको लगता है कि सिर्फ ये सचिवालय के लिए, उसको आप अलग से अवश्य नोट कर लें, उसके कलेक्शन को बढ़ाएं, ठीक है, और फिर उसको बार-बार रिवाइज करके याद करते चले जाएं।
क्वेश्चन में जैसे मैंने कहा कि आपको हम नया क्वेश्चन देने का प्रयास करते हैं और वैसे क्वेश्चन हम नहीं रखते हैं जो बिल्कुल वेल नोन है। जैसे मान लो अगर हम कैपिटल करेंसी रख रहे हैं तो पाकिस्तान, नेपाल, अफगानिस्तान, भूटान का आपके सामने रखने का कोई मतलब नहीं बनता है, वो सिवाय वक्त जाया करने के कुछ भी नहीं होगा। क्योंकि जो भी विद्यार्थी इस तरह की प्रतियोगिता परीक्षा को देने जा रहे हैं वो इतना तो अवश्य पढ़े हुए हैं कि ऐसे देशों के राज्य राजधानी और मुद्रा को अवश्य जानते होंगे, तो उन चीज़ों को आपके सामने बार बार लाने का कोई मतलब बनता नहीं है। तो इसीलिए थोड़ा सा क्वेश्चन टफ होता है, सारे क्वेश्चन को देखिए, वीडियो को पूरा देखिए, आपके लिए निश्चित तौर पर यह फायदेमंद होगा। और जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा कि पहले जो भी वीडियो आपको अलग-अलग सब्जेक्ट से अवेलेबल कराए गए, चाहे वो इंडियन पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, इंडियन हिस्ट्री हो, साइंस हो, इकोनॉमी हो, ये सब आपके लिए उपयोगी होगा। इसके अलावा झारखंड से जुड़े हुए कई सारे वीडियो भी हम आपके लिए अपलोड कर रखे हैं, आप उन चीज़ों को भी देखिए। ये वीडियो भी आज का जो है आपके लिए बड़ा ही उपयोगी होगा। न सिर्फ इसको देखिए बल्कि अपने दोस्तों के साथ निश्चित तौर पे इसको शेयर करने का काम भी कीजिए, क्योंकि आपके सहयोग की तो निश्चित तौर पर मुझे भी उम्मीद है। चलिए फिर हम लोग क्वेश्चन का सिलसिला शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन का सिलसिला हम लोग शुरू करते हैं। विकसित जिलों में स्वास्थ्य एवं पोषण, शिक्षा, कृषि तथा जल संसाधन जैसी मूलभूत जरूरतों पर ध्यान देने के लिए नीति आयोग द्वारा कौन सा कार्यक्रम चलाया जा रहा है? ऑप्शन ए आकांक्षी जनपद कार्यक्रम, आकांक्षी जिला कार्यक्रम, आकाशी आकांक्षी वहां पर भी आकांक्षी आधारभूत कार्यक्रम और डी आत्मनिर्भर भारत अभियान। और इस सवाल का सही जवाब है आकांक्षी जनपद कार्यक्रम। और यह कार्यक्रम नीति आयोग के द्वारा जनवरी 2018 से संचालित है। जबकि जो आत्मनिर्भर भारत अभियान है ये वास्तव में शुरू किया गया था कोविड के खिलाफ, जब अर्थव्यवस्था कोलैप्स हो गई थी तो उसको मतलब इकोनॉमी को मजबूती प्रदान करने के लिए मई 2020 में आत्मनिर्भर भारत अभियान प्रारंभ किया गया था। तो इसका सही उत्तर है आकांक्षी जनपद कार्यक्रम, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर दो देखें, सार्वजनिक स्थानों पर वाईफाई की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए कौन सी योजना चलाई जा रही है? ऑप्शन ए <clears throat> निर्विक योजना। निर्विक योजना क्या है ये जान ले। ये जो योजना है ये निर्यातकों को ऋण सुविधा बढ़ाने और ऋण देने की प्रक्रिया को सरल बनाने के उद्देश्य से निर्विक योजना चौदह सितंबर 2019 को प्रारंभ की गई थी।
प्रधानमंत्री वाणी योजना ऑप्शन बी है, जो कि इस सवाल का सही जवाब है। और प्रधानमंत्री वाणी योजना दिसंबर 2020 से संचालित की जा रही है। तीसरा देखें, प्रधानमंत्री कुसुम योजना। ये जो योजना है ये किसानों को वित्त संबंधी मतलब फिनेंशियल असिस्टेंस देने के लिए, वित्तीय सुविधा प्रदान करने के लिए और साथ ही उनको जल से संबंधित सुविधा प्रदान करने के लिए मतलब सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए ये योजना शुरू की गई है। हर योजना को आप अलग-अलग अगर नोट कर लेंगे तो आपके लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि एक क्वेश्चन से कई सारे क्वेश्चन बन रहे हैं। ठीक है, तो आप इसको अलग-अलग निश्चित तौर पे नोट कर लीजिए। ऑप्शन डी को देखिए, उड़ान योजना। आप सब जान रहे होंगे कि इसको 21 अक्टूबर 2016 से प्रारंभ किया गया था और इसका स्लोगन ही है उड़े देश का आम आदमी, मतलब हवाई जहाज का सफर आम लोगों को भी उपलब्ध हो, इसीलिए उड़ान योजना शुरू की गई थी। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखें, झारखंड सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया तेजस्विनी योजना किसके सहयोग से संचालित है? तो पहले जाने कि तेजस्विनी योजना क्या है। तो तेजस्विनी योजना जो है ये झारखंड सरकार की एक बड़ा ही महत्वाकांक्षी योजना है, जिसकी शुरुआत 22 दिसंबर 2015 को शुरू की गई थी और इस योजना का लाभ 11 से लेकर के 24 वर्ष की किशोरी बालिकाओं और महिलाओं को प्राप्त होगा और इस योजना के माध्यम से उनको व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। तो इसका सही उत्तर है विश्व बैंक, मतलब विश्व बैंक के सहयोग से यह योजना संचालित की जा रही है। क्वेश्चन नंबर चार, मार्च 2019 में प्रारंभ प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत असंगठित क्षेत्र मतलब कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर के कामगारों को कितना रुपया प्रदान करने का प्रावधान है? इसका सही उत्तर है तीन हजार रुपया। तो इसके तहत तीन हजार रुपया प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को दिया जाएगा और ये मार्च 2019 में प्रारंभ हुआ है। नंबर पाँच, कौन सी योजना डाक टिकट संग्रह, पहले यहाँ ये जान ले कि डाक, डाक टिकट संग्रह को फिलैटली कहते हैं। अगर किसी को शौक है डाक टिकट जमा करने का तो इसको फिलैटली कहते हैं। खैर, कौन सी योजना डाक टिकट संग्रह को प्रोत्साहित देने के लिए संचालित की जा रही है? ये भी जान ले कि ये जो डाक टिकट संग्रह से संबंधित योजना है ये 3 नवंबर 2017 से संचालित हो रही है। अब ऑप्शन देखें, सौभाग्य योजना, ये इस सवाल का जवाब नहीं है, लेकिन हम लोग ये जरूर जानेंगे कि सौभाग्य योजना क्या है। तो ये योजना जो है ये ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों के सभी निर्धन परिवारों को निःशुल्क तथा अन्य स्थितियों में 500 रुपया में बिजली कनेक्शन देने से संबंधित है। मतलब सौभाग्य योजना मुफ्त बिजली कनेक्शन देने से संबंधित है।
इस सवाल का सही जवाब है बी, दीनदयाल स्पर्श योजना, जो डाक टिकट संग्रह को प्रोत्साहित करने के लिए चलाई जा रही है। और बाकी जो ऑप्शन है वो ऐसे ही बस मैच करने के लिए दिया गया है, इसलिए उसका कोई रेलेवेंस नहीं है। क्वेश्चन नंबर छः, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत गर्भवती एवं स्तनपान कराने वाली माताओं को तीन किस्तों में कितना नकद भुगतान का प्रावधान है? तो तीन किस्त में नकद भुगतान करने का प्रावधान है, ये भी याद रखेंगे कि कितने किस्तों में ये दिया जाएगा। ऑप्शन है चार हज़ार, पाँच हज़ार, सात हज़ार और नौ हज़ार। और इस सवाल का सही जवाब है पाँच हज़ार। पाँच हज़ार रुपया मातृ वंदना योजना के तहत प्रदान किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात, किस योजना का उद्देश्य रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग को कम कर अस्थायी कृषि को प्रोत्साहित करना है? बेसिकली अस्थायी नहीं है, ये अस्थायी है, परमानेंट कृषि को लिखने में ऐसा हो जाता है, इसलिए इसको अस्थायी कृषि को प्रोत्साहित करने से संबंधित है, ये ध्यान देंगे। ठीक है, ये सारा जो योजना आप ऑप्शन में देख रहे हैं ये सब इस वर्ष के फरवरी 2023 के बजट से संबंधित जो घोषणा की गई है उससे जुड़ा हुआ है। तो एक तरफ ये बजट का पार्ट है, दूसरी ओर करंट अफेयर्स का पार्ट है, और जो टॉपिक चल रहा है योजना और कार्यक्रम उससे भी संबंधित है। तो जिस रूप में भी हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबको हम लोग यहाँ पर देख लेंगे। सबसे पहले इसका सही उत्तर, तो सही उत्तर है पीएम प्रणाम योजना। और जैसा कि मैंने बताया कि फरवरी 2023 में ये घोषणा किया गया था, तो आंसर ए है। अमृत धरोहर योजना, ये भी फरवरी 2023 में ही प्रारंभ किया गया। और ये जो योजना है अमृत धरोहर योजना, ये आर्द्र भूमि जिसको हम लोग वेटलैंड कहते हैं के समुचित उपयोग और उन, उसको संरक्षण देने के संबंध में है। तो अमृत धरोहर योजना आर्द्र भूमि का समुचित उपयोग और उसको संरक्षण देने से संबंधित है। जबकि ऑप्शन सी को देखें, पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान, ये भी फरवरी 2023 में ही घोषित हुआ है। और इसके तहत है कि जो पारंपरिक कारीगर और शिल्पकार हैं उनको आर्थिक सहायता प्रदान किया जाएगा ताकि वे अपने कौशल का और विकास कर सके और लाभ अर्जित कर सके। जबकि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि ये 24 फरवरी 2019 से प्रारंभ किया गया था। इसके तहत लघु और सीमांत किसानों को प्रत्यक्ष आय संबंधी सहायता दिया जाता है और साथ ही उनको फसलों के खरीदने और उनका उचित पैदावार हो, इस संदर्भ में भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत किसानों को लाभ दिया जाता है।
क्वेश्चन नंबर आठ, कौन सी योजना वरिष्ठ नागरिकों को पेंशन एवं 60 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों द्वारा निवेशित मतलब इन्वेस्टेड राशि पर 8% वार्षिक ब्याज देने से संबंधित है? ऑप्शन को देखें, पहला है पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना। ये योजना पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना फरवरी 2021 में प्रारंभ की गई थी और जैसा कि कार्यक्रम के या योजना के नाम से ही संबंधित है, ये बताता है कि स्वास्थ्य प्रणाली की दक्षता को विकसित करने के लिए है और ये सब कोविड पीरियड में जो गवर्नमेंट के द्वारा इनिशिएटिव लिए गए थे उसी का परिणाम है कि स्वास्थ्य प्रणाली की क्षमता को विकसित करने से संबंधित है प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना। ऑप्शन बी को देखें, रैंप, आर ए एम पी, ये फरवरी 2022 में शुरू किया गया। रैंप का मतलब है raising and accelerating MSME performance, मतलब कि ये लघु और मध्यम उद्योगों की स्थिति में सुधार करने से संबंधित है। ऑप्शन सी को देखें, प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन, ये फरवरी 2023 में इस वर्ष के बजट में ही स्टार्ट किया गया है और इस योजना के तहत जो संवेदनशील जनजाति समूह हैं उनके सामाजिक आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए ये पीवीटीजी विकास मिशन चलाया जा रहा है। संवेदनशील जनजाति समूह मतलब जिनकी आबादी धीरे-धीरे कम हो रही है उनके लिए यह योजना प्रारंभ किया गया है। और इस सवाल का सही जवाब है प्रधानमंत्री वय वंदना योजना, जो कि इक्कीस जनवरी, सॉरी, इक्कीस जुलाई 2017 से संचालित हो रहा है। तो चारों ऑप्शन आपके लिए बहुत रेलेवेंट है, जिसमें रैंप कार्यक्रम आप विशेष तौर पर याद रखें एमएसएमई की स्थिति में सुधार के लिए। नंबर नाइन, प्रधानमंत्री डिवाइन योजना का संबंध किससे है? इसका सीधा उत्तर जानते हैं और सही उत्तर है इसका बी, पूर्वोत्तर राज्यों में विकास की गति को बढ़ाने से। प्रधानमंत्री डिवाइन योजना का संबंध है नॉर्थ ईस्ट के राज्यों के डेवलपमेंट को और तेज करने से संबंधित। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। नंबर टेन, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में सुधार की दिशा में व्यापक बदलाव लाने के लिए कौन सी योजना अगस्त 2015 में प्रारंभ की गई थी? ऑप्शन ए सहज योजना। सहज योजना क्या है पहले ये जान ले। यह है एलपीजी उपभोक्ताओं को बेहतर सुविधा प्रदान करने के लिए, और सहज योजना भी अगस्त 2015 में ही प्रारंभ की गई थी।
ऑप्शन बी को देखिए, ई प्रिंट इंडिया। ये जो है ये बेसिकली इंजीनियरिंग से संबंधित जो चुनौतियां हैं उन चुनौतियों की पहचान करना और उसके समाधान के लिए प्रयास करना। तो ई प्रिंट इंडिया इंजीनियरिंग की चुनौतियों को पहचानना और उसका या उसको सुधार करना या उसका समाधान करना, उससे संबंधित है। जबकि इंद्रधनुष योजना इस सवाल का सही जवाब है। इंद्रधनुष योजना सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में सुधार की दिशा में व्यापक बदलाव लाने के लिए प्रारंभ की गई है और 2015 में प्रारंभ की गई है। ऑप्शन डी को देखें, अमृत योजना, Atal mission for revitalisation of urban transformation. ये जो अमृत योजना है इसके तहत एक लाख से अधिक आबादी वाले वैसे 500 शहरों के आधारभूत संरचना का विकास करना है या 500 शहरों के आधारभूत संरचना का विकास करना है जिसकी की आबादी एक लाख से अधिक है। तो ये स्मार्ट सिटी का जो कार्यक्रम चल रहा है उसी का एक पार्ट ये भी है, अमृत योजना। नंबर ग्यारह, ग्यारह फरवरी 2023 में घोषित सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन के तहत किस वर्ष तक यह लक्ष्य हासिल किया जाना है? ये भी इस वर्ष के बजट का महत्वपूर्ण घोषणा है और इस सवाल का सही जवाब है डी, 2047 तक सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन का लक्ष्य रखा गया है। नंबर बारह, उज्ज्वला योजना, आप सब जानते हैं एलपीजी से संबंधित है। उज्ज्वला योजना का आदर्श वाक्य है, इसमें भी सीधा आंसर पर हम लोग आते हैं और इसका सही आंसर है सी, स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन। नंबर थर्टीन, एक दिसंबर 2018 को प्रारंभ पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत देश भर के कितने किसानों को शामिल किया गया है? इसका भी हम लोग सीधा सही उत्तर देखते हैं। सही उत्तर है इसका ए, 12 करोड़ छोटे और सीमांत किसानों को इस योजना के तहत शामिल किया गया है और योजना के तहत 6000 रुपया का सहायता राशि दिया जाएगा और ये सहायता राशि तीन किस्तों में उपलब्ध की जाएगी। ये जो पीएम किसान सम्मान निधि योजना है, ये योजना उन किसानों को ही लाभ पहुंचाएगा जिनका कि दो हेक्टेयर या उससे कम भूमि है या जिनका पाँच एकड़ या उससे कम भूमि है। ये जब शुरू किया गया था तो दो एक, दो हेक्टेयर और पाँच एकड़ का ये जो टारगेट था कि इतना अगर हो तभी होगा, लेकिन बाद में ये सीमा समाप्त कर दी गई है। इससे अब अन्य किसान भी लाभान्वित होंगे जिनके पास दो हेक्टेयर से अधिक भूमि है, वो भी इसका लाभ उठा पाएंगे। नंबर चौदह, वर्ष 2021 में केंद्र सरकार द्वारा प्रारंभ ई श्रम कार्ड रजिस्ट्रेशन से असंगठित क्षेत्र के कितने कामगारों को जोड़ा जाएगा?
इसका भी सही उत्तर जानते हैं और सही उत्तर है सी 38 करोड़। इसके तहत 38 करोड़ असंगठित क्षेत्र के कामगारों को जोड़ा जाएगा और इसके तहत ऐसे कामगारों को 12 अंकों का 12 अंकों का 12 डिजिट का एक ई कार्ड दिया जाएगा और ये ई कार्ड पूरे भारत में मान्य होगा और जब इनका रजिस्ट्रेशन किया जाएगा तो किसान, सॉरी, कामगारों के संबंध में, श्रमिकों के संबंध में पूरी जानकारी इकट्ठा की जाएगी और इसके आधार पर उनको कहीं भी नौकरी हासिल हो सकती है और उनका ये जो ई कार्ड होगा वो आधार के साथ, आधार कार्ड के साथ लिंक्ड भी होगा। तो ये क्वेश्चन नंबर चौदह। अब देखते हैं पंद्रह, रेल कौशल विकास योजना के तहत कितने युवाओं को और कितने घंटे निःशुल्क प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। पहले तो ये जान लें कि ये भारत सरकार द्वारा उद्योग आधारित कौशल प्रशिक्षण से संबंधित है, जिसको कि रेल मंत्रालय के द्वारा संचालित किया जा रहा है। इसके तहत जो लोग भी प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे उनको एक सर्टिफिकेट प्रदान किया जाएगा और इसके लिए जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है वो है टेंथ पास। तो दसवें पास के जो भी बच्चे बच्चियां हैं जिनका की उम्र 18 से लेकर के 35 तक है, वो इस रेल कौशल विकास योजना के तहत प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं। प्रशिक्षण प्राप्त कर लेने के बाद उनको एक परीक्षा देनी होगी, जिसमें रिटेन एग्जाम जो होगा उस रिटेन एग्जाम में उनको 55% स्कोर करना होगा, इतने अंक लाने होंगे और जो प्रैक्टिकल एग्जाम होगा उसमें 60% तक उनको अंक प्राप्त करने होंगे। इसके आधार पर फिर उनको अन्य स्थानों पर विभिन्न कंपनियों में रोजगार प्राप्ति का अवसर मिलेगा। अब सवाल का जवाब देखते हैं और सवाल का जवाब है ए, पचास हजार और सौ घंटा। तो इसके तहत पचास हजार युवाओं को और सौ घंटा का प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। नंबर 16, भारत के रक्षा मंत्रालय द्वारा प्रारंभ अग्निपथ योजना पिछले साल बहुत चर्चा में रहा था, आप सबको पता है, अखबार की और न्यूज़ के सुर्खियों में बना हुआ था। अग्निपथ योजना के तहत चार वर्षों के लिए भर्ती किए गए युवाओं को तीस हजार रुपया प्रति माह वेतन, वेतन दिया जाएगा तथा कितने का बीमा सुविधा भी उनको प्राप्त होगा। सही उत्तर जान लें, सही उत्तर है इसका डी, चौवालीस लाख। तीस हजार रुपया उनको सैलरी मिलेगा और चौवालीस लाख रुपया का इंश्योरेंस कवरेज उनको प्राप्त होगा। ये जो अग्निपथ योजना है ये दसवीं और बारहवीं पास बच्चों बच्चियों के लिए है, बच्चों और बच्चियों के लिए है, मतलब लड़का और लड़की दोनों के लिए है। और इसके तहत सेना के तीनों ही विंग जो हैं, थल, जल और वायु, वहां पर उनको काम करने का मौका मिलेगा। इसके लिए एलिजिबिलिटी कंडीशन टेंथ और ट्वेल्थ तो है ही, साथ ही साथ उम्र होना चाहिए सत्रह से लेकर के इक्कीस वर्ष।
सत्रह से लेकर के इक्कीस वर्ष, ये इनका एज होना चाहिए। इस योजना को 14 जून 2022 को लॉन्च किया गया था और इसके तहत उद्देश्य है कि छियालीस हजार, फोर्टी सिक्स थाउजेंड युवाओं को भर्ती किया जाएगा। बेरोजगारी दूर करने का एक मुहिम के तहत इसको शुरू किया गया है। इसके तहत आप सबको पता है कि चार वर्षों के लिए ही ये नौकरी मिलेगी, ये तो प्रश्न में भी लिखा हुआ है। तो तीस हज़ार रुपया सैलरी और चवालीस लाख रुपया का इंश्योरेंस कवर उनको प्राप्त होगा। नंबर सत्रह, झारखंड बिरसा हरित ग्राम योजना 2023 के तहत कितने फलदार पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया है? तो पहले तो जान ले कि फलदार वृक्ष के अंतर्गत आम और अमरूद के वृक्ष को लगाने का लक्ष्य रखा गया है और सही उत्तर है इसका पाँच करोड़। पाँच करोड़ आम और अमरूद के फलदार वृक्ष लगा करके किसानों को उनकी आय को बढ़ाने का प्रयास किया जाएगा। इसके लिए जो इस ये जो योजना है इसके लिए प्रत्येक जिले में चौदह सौ एकड़ की चौदह सौ एकड़ की प्रति जमीन आवंटित की जाएगी और पाँच लाख किसानों को या ग्रामीणों को कम से कम सौ और अधिकतम तीन सौ फलदार पौधे दिए जाएंगे और इस योजना को एग्जीक्यूट किया जाएगा, क्रियान्वित किया जाएगा और ऐसे लोगों के आय को बढ़ाने का प्रयास किया जाएगा। नंबर अठारह, झारखंड मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना। नाम से ही है कि गांव से शहर की ओर गाड़ी चलाने की योजना है ताकि ग्रामीण क्षेत्र से लोग शहर मुख्यालय तक पहुंच सके, बच्चे बच्चियों को स्कूल आने जाने और शहर आने जाने में असुविधा न हो। ठीक है, तो झारखंड मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना के अंतर्गत वाहन चालकों को प्रोत्साहित करने के लिए कितने रुपये में निबंधन एवं रोड परमिट जारी किया जाएगा? सही उत्तर है इसका मात्र एक रुपया, क्योंकि ये उद्देश्य ही है ऐसे चालकों को, वाहन चालकों को प्रमोट करना ताकि वो उस क्षेत्र से गाड़ी चलाएं। इसके तहत क्या किया जाएगा कि 22 से लेकर के 42 सीटर की बसें चलाई जाएंगी और योजना ये है कि हर रोज ये बसें 1533 किलोमीटर की दूरी तय करेंगी और ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को यातायात की सस्ती और बेहतर सुविधा उपलब्ध कराएंगी। नंबर 19, झारखंड मुख्यमंत्री सारथी योजना का संबंध है वाहन चालन से, मुफ्त कोचिंग से, साइकिल वितरण से या फिर इन तीनों से। सही उत्तर है बी, मुफ्त कोचिंग से। और इस योजना का लाभ डिग्री प्राप्त 18 से 35 वर्ष के लोगों को प्राप्त होगा, चाहे वो किसी भी वर्ग के हों। तो राज्य के सभी वर्ग के युवाओं को जिनका की उम्र 18 से 35 साल है, जिन्होंने डिग्री हासिल कर ली है, उनको प्रतियोगिता परीक्षा के लिए मुफ्त कोचिंग की व्यवस्था की जाएगी। जबकि जो आरक्षित श्रेणी के लोग होंगे उनके लिए ये एज का जो बैरियर है वो 50 इयर्स तक रखा गया है। तो इसके तहत मुफ्त कोचिंग दिए जाने का प्रावधान है। क्वेश्चन नंबर 20, वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम की शुरुआत 10 अप्रैल 2023 को केंद्रीय गृह मंत्री ने किस राज्य से किया? सबसे पहले ये जान लें कि ये जो योजना है ये चार राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश, तो चार राज्य आपके ऑप्शन में लिखे हुए हैं और एक केंद्र शासित प्रदेश जो है वो लद्दाख। तो वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम के तहत ये चार राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में लद्दाख शामिल है। अब देखें हम लोग कि इसकी शुरुआत कहाँ से की गई, तो इसकी शुरुआत की गई अरुणाचल प्रदेश से। ये अरुणाचल प्रदेश के अंजाम डिस्ट्रिक्ट में एक गांव है कीबीतू, कीबीतू, कीबीतू गांव से इसको शुरू किया गया है गृह मंत्री श्री अमित शाह के द्वारा। तो ये भी याद रखें कि वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम किन किन राज्यों से और केंद्र शासित प्रदेशों से संबंधित है, तो चारों राज्य यहाँ ऑप्शन में है और एक लद्दाख मैंने आपको बताया। और इसकी जो घोषणा की गई थी वो 2022-23 के बजट में वित्त मंत्री के द्वारा किया गया था और फिर इस वर्ष 10 अप्रैल 2023 को इसका शुभारंभ भी कर दिया गया है। नंबर 21, माझी कन्या भाग्यश्री योजना किस राज्य की योजना है? मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र या फिर हरियाणा? तो सबसे पहले सही उत्तर, सही उत्तर है महाराष्ट्र। ये माझी कन्या भाग्यश्री योजना महाराष्ट्र सरकार की योजना है, जबकि मध्य प्रदेश सरकार की इसी तरह की जो योजना चलाई जा रही है उसका नाम है लाडली लक्ष्मी योजना। पश्चिम बंगाल में कन्याश्री प्रकल्प योजना, कन्याश्री प्रकल्प योजना पश्चिम बंगाल में, मध्य प्रदेश में लाडली लक्ष्मी योजना और हरियाणा में लाडली स्कीम चलाया जा रहा है। तो अलग-अलग राज्यों से संबंधित ये इंफॉर्मेशन आपके लिए। नंबर 22, सीबीएसई उड़ान योजना का लाभ वैसी छात्राओं को ही मिलेगा जिनकी पारिवारिक आय फिर डैश मतलब इतना लाख से अधिक ना हो। सही उत्तर है इसका 6 लाख से अधिक ना हो। अगर आप इस सवाल का जवाब नहीं जान रहे होंगे, गेस करेंगे तो आमतौर पर 8 लाख गेस होगा, क्योंकि क्रीमी लेयर वाली बात 8 लाख तक ही होती है। तो गेस आप 8 करते, लेकिन सही उत्तर इसका 6 है। अगर आप ना जानते तब गेस होने वाली बात होती। खैर 6 लाख से अधिक ना हो उनको ही ये लाभ मिलेगा। इस योजना के विषय में थोड़ा सा जान लें कि 11वीं और 12वीं की जो छात्राएं हैं इनको मुफ्त पढ़ाई के लिए सामान उपलब्ध कराया जाएगा गवर्नमेंट के साइड से, जैसे कि ऑनलाइन वीडियो वगैरह उनको उपलब्ध कराया जाएगा। इसके साथ ही प्रोविज़न ये है कि ग्यारहवीं और बारहवीं की छात्राओं को वीकेंड में एक दिन ऑनलाइन क्लास भी प्रोवाइड किया जाएगा। ये जो कार्यक्रम है ये केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार इसके सहयोग से महिलाओं के लिए, बालिकाओं के लिए संचालित किया जा रहा है। नंबर 23, स्वामित्व योजना किससे संबंधित है? हर योजना का कुछ ना कुछ महत्व है, तो आप नोट जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले इसका सही उत्तर जान लें। सही उत्तर है ये, स्वामित्व योजना जो है ये ग्रामीण आबादी का सर्वेक्षण एवं ड्रोन की सहायता से मानचित्रण करने से संबंधित है। ऑप्शन बी को देखें, भूजल प्रबंधन में सुधार के लिए विश्व बैंक द्वारा पोषित योजना। ऐसी जो योजना है उसका नाम है अटल भूजल योजना, जो 2019 से संचालित है। तो अटल भूजल योजना ये क्या है? भूजल प्रबंधन में सुधार के लिए है। क्वेश्चन ऐसे ही पूछ सकता है कि अटल भूजल योजना किसके सहयोग से संचालित है, तो वो भी आपके सामने लिखा हुआ है कि विश्व बैंक के द्वारा ये पोषित है, मतलब उसके द्वारा फंडिंग किया गया है। नंबर सी को देखें, पंचायती राज संस्थाओं को मजबूत करना और सतत विकास लक्ष्य को प्राप्त करना। ये अगर गेस के हिसाब से जाएं तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पंचायती राज संस्थाओं के आज के तारीख में बड़ा ही महत्व है और बहुत सरकार के द्वारा इस ओर ध्यान दिया जा रहा है। तो खैर, इसका सही उत्तर है राष्ट्रीय ग्राम स्वरोजगार, अ, स्वराज अभियान। राष्ट्रीय ग्राम स्वरो, स्वराज, सॉरी, राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान, और ये 2018 से संचालित हो रहा है। ऑप्शन डी को देखें, देश की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित एवं पुनर्जीवित करने से, इसके लिए जो कार्यक्रम चलाया जा रहा है वो 2015 से ही चल रहा है और उस कार्यक्रम का नाम है विरासत शहर विकास और संवर्धन योजना। विरासत शहर विकास और संवर्धन योजना। तो चारों योजनाओं के संदर्भ में अलग-अलग आप नोट जरूर कर लीजिए। नंबर 24, अगस्त 2020 में झारखंड में प्रारंभ मुख्यमंत्री श्रमिक योजना का मुख्य उद्देश्य है। अगस्त 2020 में प्रारंभ झारखंड में मुख्यमंत्री श्रमिक योजना का मुख्य उद्देश्य है। पहले ये जान ले कि इस योजना के तहत 3 नवंबर 2022 तक 78,321 लोगों को लाभ पहुंचाया जा चुका है। 78,321 ये जो आंकड़ा है ये झारखंड सरकार का इकोनॉमिक सर्वे 2022-23 के अनुसार है। यहीं तक का ये डेटा है, तो इसलिए अभी जो एग्ज़ाम होगा इस सर्वे तक तो यही डेटा आपको काम आएगा कि इसके तहत 78,321 लोगों को लाभ पहुंचाया जा चुका है। और इसका सही उत्तर है ए, प्रति परिवार शहरी अकुशल श्रमिक को, शहरी ग्रामीण नहीं, शहरी अकुशल श्रमिक को 100 दिन के लिए रोजगार की गारंटी देना।
मनरेगा में ग्रामीण अकुशल श्रमिक के लिए है और ये शहरी अकुशल श्रमिक को 100 दिन का रोजगार गारंटी देने का प्रावधान करता है। दरअसल कोविड के दौरान जो लोग बाहर काम कर रहे थे, जब लौट करके अपने राज्य में आए तो उनको रोजगार देने के उद्देश्य से इसकी शुरुआत की गई थी और इसके तहत अकुशल श्रमिकों को 100 दिन की रोजगार की गारंटी दी जाती है। 25 जोहार परियोजना। जोहार का पहले फुल फॉर्म जान लें हम लोग। Jharkhand opportunities for harnessing rural growth, ये झारखंड सरकार की योजना है। जोहार सबसे ही समझ में आता है। जोहार परियोजना किसके समर्थन से एवं किसके द्वारा क्रियान्वित है? सीधा आंसर देखें, इसका सही उत्तर है बी, विश्व बैंक और JSLPS के द्वारा ये क्रियान्वित है। JSLPS इसका मतलब हुआ झारखंड राज्य आजीविका संवर्धन सोसाइटी, झारखंड राज्य आजीविका संवर्धन सोसाइटी। अगर इंग्लिश में जानना चाहें तो Jharkhand state livelihood promotion society, इसके द्वारा ये एग्जीक्यूट हो रहा है और वर्ल्ड बैंक के समर्थन से हो रहा है। ये जो जोहार परियोजना है ये झारखंड राज्य के 17 जिलों में संचालित है और इस योजना का लक्ष्य है कि उच्च मूल्य वाली कृषि के माध्यम से आजीविका का अवसर प्रदान किया जाए और उसके तहत 2 लाख ग्रामीण परिवारों की आय को दुगना किया जाए। तो ये भी है कि कितने लोगों को टारगेट किया गया है, कितने लोग लक्षित हैं, तो 2 लाख ग्रामीण परिवार और उनकी आय को डबल करना जोहार परियोजना का उद्देश्य है और जोहार परियोजना राज्य के 17 जिलों में संचालित है। क्वेश्चन अलग-अलग एंगल से पूछे जा सकते हैं कि जोहार परियोजना राज्य के कितने जिलों में है, तो 17, इसके तहत कितने परिवारों को लाभ पहुंचाया जाएगा, तो 2 लाख परिवारों को, किसके द्वारा संचालित है, किसके द्वारा क्रियान्वित है, ये तमाम इंफॉर्मेशन इससे जुड़ा हुआ है। योजना से जुड़ा हुआ एक दो क्वेश्चन निश्चित तौर पे हर एग्जाम में पूछा जाएगा। ये एक साइड करंट अफेयर्स का भी महत्वपूर्ण हिस्सा हो जाता है। तो जो बाकी जानकारियां दी गई हैं आप उसको अवश्य नोट कर लें, वीडियो को पूरा देखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगला जो मेरा वीडियो होगा वो मैच करने से संबंधित होगा, ठीक है, या फिर इनमें से कौन सही है नहीं है। उद्देश्य ये होगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दिया जा सके। वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा, मुझे आपके उत्तर का इंतज़ार रहेगा।